Hello friends, welcome to our channel crack the competition. आज के इस वीडियो लेक्चर में हम January-Sep 2020 तक के कुछ महत्वपूर्ण Awards and Honours यानी कि पुरस्कार और सम्मान के बारे में डिस्कस करेंगे, जो कि हमारे आने वाले exams में Current affairs के सेक्शन में तीन से पाँच नंबर में पूछे जा सकते हैं। दोस्तों, ये टॉप 35 Awards and Honours हैं, ठीक है, इसीलिए वीडियो में अंत तक बने रहिए। सबसे पहला अवार्ड है दोस्तों नेशनल अवार्ड टू टीचर्स, ठीक है। नेशनल अवार्ड टू टीचर्स 2020 दिया गया सुधा पैनुली को। Sudha Painuli Eklavya modern residential school Uttarakhand की वाइस प्रिंसिपल हैं। इनको शिक्षा के क्षेत्र में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने के लिए नेशनल टीचर्स अवार्ड दिया गया 2020 का। अगला है डायना अवार्ड 2020। दोस्तों, डायना अवार्ड जो है ये दिल्ली की एक तेरह साल की लड़की हैं फ्रेया ठकराल, इनको दिया गया। इन्होंने क्या किया, इन्होंने एक रिसाइकलर ऐप बनाया जिसके थ्रू हम वेस्ट को रिसाइकल कर सकते हैं या फिर वेस्ट मैनेजमेंट कर सकते हैं। तो इसी ऐप के लिए, इसी ऐप को डेवलप करने के लिए इनको डायना अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया। तो डायना अवार्ड दिया गया फ्रेया ठकराल को। अगला प्रश्न है EU green building award 2020। दोस्तों, European Union green building award 2020 मिला है इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी को। इनका नया मुख्यालय बना है लुसाने में। दोस्तों, वहाँ पर उस मुख्यालय को बनाने के लिए इन्होंने काफ़ी इको फ्रेंडली टेक्निक्स इस्तेमाल की, इसीलिए इनको EU green building award 2020 दिया गया है। इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक महासंघ के जो अध्यक्ष हैं या जो चेयरमैन हैं उनका नाम है थॉमस बाक, ठीक है, और इसका हेडक्वार्टर मैंने आपको बता दिया लुसाने में है। अगला है दोस्तों दादा साहब फाल्के अवार्ड 2020। इंडिया का सिनेमा के क्षेत्र में दिया जाने वाला सबसे बड़ा पुरस्कार है दादा साहब फाल्के अवार्ड। इस ये दिया गया दोस्तों केजांग डी थोंगडोक को। केजांग डी थोंगडोक जो है दोस्तों ये अरुणाचल प्रदेश के फिल्म मेकर हैं, ठीक है, और 2020 का दादा साहब फाल्के पुरस्कार इनको दिया गया था। और सबसे पहला दादा साहेब फाल्के पुरस्कार किसको दिया गया, तो फर्स्ट दादा साहेब फाल्के पुरस्कार दिया गया दोस्तों देविका रानी को, ठीक है। ये एग्जाम में पूछा जाता है, इसको ध्यान रखिएगा कि पहला किसको दिया, देविका रानी को, और 2020 में किसको दिया, केजांग डी थेंगडोक को। अगला है दोस्तों Von karman award. तो Von karman award जो है दोस्तों वो इंटरनेशनल एकेडमी ऑफ एस्ट्रोनॉटिक्स द्वारा दिया जाता है, आईएए द्वारा। किसके द्वारा दिया जाता है, इंटरनेशनल एकेडमी ऑफ एस्ट्रोनॉटिक्स द्वारा। इंजीनियरिंग, मैकेनिक्स और स्पेस के रिसर्च क्षेत्र में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने के लिए ये दिया जाता है। इस बार दिया गया है डॉक्टर के सिवन को। डॉक्टर के सिवन का नाम आपने जरूर सुना होगा, इसरो के चेयरमैन हैं, ठीक है। इसरो का फुल फॉर्म है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, जिसके चेयरमैन है डॉक्टर के सिवन। उनको Von karman award 2020 से सम्मानित किया गया था। अगला है दोस्तों नेल्सन मंडेला प्राइज 2020, तो नेल्सन मंडेला आपको पता है कि दक्षिण अफ्रीका के पूर्व राष्ट्रपति थे, जिन्होंने जो अश्वेत हैं उनके लिए लड़ाइयाँ लड़ी। तो नेल्सन मंडेला प्राइज 2020 जो है ये मिला है मोरिसाना कोइटू और मारियाना वार्डिनो यानासिस को। दोस्तों ये नाम कुछ टफ हैं तो इसलिए आप इनकी फर्स्ट नाम याद रखिए, मोरिसाना और मारियाना। इनको नेल्सन मंडेला प्राइज 2020 मिला, जो रंगभेद है उसके खिलाफ लड़ाई लड़ने के लिए। अगला है इंटरनेशनल बुकर प्राइज 2020। तो दोस्तों साल की उत्कृष्ट बुक या फिर नोवेल जो होती है उसके लिए इंटरनेशनल बुकर प्राइज़ दिया जाता है। तो इंटरनेशनल बुकर प्राइज़ 2020 मिला है मारिके लुकास रिजेनवेल्ड को। किसको मिला है? मारिके लुकास रिजेनवेल्ड को। इनकी कौन सी डेब्यू नोवेल है इनकी? इन्होंने पहली नोवेल लिखी है द डिस्कम्फर्ट ऑफ इवनिंग। ठीक है, बुक का नाम भी याद रखिए, एग्जाम में पूछा जा सकता है। अगला है दोस्तों ग्लोबल ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड 2020, ये मोस्ट इंपोर्टेंट अवार्ड है, एग्जाम में पूछा जा सकता है 100%। दोस्तों विश्व में मानवता को बचाने के लिए जो उत्कृष्ट कार्य करते हैं या फिर सोशल वेलफेयर के लिए जो उत्कृष्ट कार्य करते हैं तो उनको ग्लोबल ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड दिया जाता है 2020 के लिए। ये मिला है भारत के सचिन अवस्थी को। ग्लोबल ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड 2020 किसको मिला है दोस्तों? सचिन अवस्थी को। ये नाम आप याद रखिएगा। Toronto International Film Festival tribute actor award, तो टोरंटो फिल्म फेस्टिवल में ट्रिब्यूट एक्टर अवार्ड दिया केट विंसलेट को। केट विंसलेट आपने जरूर सुना होगा, टाइटेनिक मूवी देखी होगी, उसकी हीरोइन जो है दोस्तों वो है केट विंसलेट। इनको टी आई एफ एफ का ट्रिब्यूट एक्टर अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया केट विंसलेट को। अगला है रिचर्ड डॉकिंस अवार्ड 2020। तो भारत के गायककार हैं, सिंगर हैं जावेद अख्तर। तो जावेद अख्तर को रिचर्ड डॉकिंस अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया है, नाम याद रखिएगा। अगला है ई पंचायत पुरस्कार 2020। दोस्तों ई पंचायत पुरस्कार यानी कि अपने सभी ग्राम पंचायतों को इंटरनेट से जोड़ने के मामले में जो स्टेट टॉप पर रहा उसको ई पंचायत पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया, वो है हिमाचल प्रदेश। ठीक है, तो ई पंचायत पुरस्कार 2020 किसको मिला? हिमाचल प्रदेश, इसका राइट आंसर होगा। अगला है German book trade peace prize 2020, most important है, एग्जाम में 100% पूछा जाएगा, इसको ध्यान रखिएगा। German book trade peace prize 2020 दिया गया अर्थशास्त्री अमर्त्य सेन को। दोस्तों अमर्त्य सेन जो हैं वह भारत में अर्थशास्त्र के नोबेल पुरस्कार जीतने वाले प्रथम भारतीय हैं अमर्त्य सेन। इनको German book trade peace prize 2020 से सम्मानित किया गया। दोस्तों most important world food prize, विश्व खाद्य पुरस्कार 2020 दिया गया डॉक्टर रतन लाल को फूड प्रोसेसिंग के क्षेत्र में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने के लिए। वर्ल्ड फूड प्राइज 2020 जो है वो डॉक्टर रतन लाल को दिया गया। तो वर्ल्ड फूड प्राइज 2020 का नाम याद रखिए आप, रतन लाल।
फिर है दोस्तों नासा डिस्टिंग्विश्ड सर्विस मेडल। तो नासा का उत्कृष्ट सेवा मेडल किसको मिला? नासा का फुल फॉर्म है National Aeronautics and Space Administration, यह अमेरिका की स्पेस एजेंसी है दोस्तों। इसके द्वारा रंजीत कुमार को डिस्टिंग्विश्ड सर्विस मेडल का अवार्ड दिया गया। तो नासा का डिस्टिंग्विश्ड सर्विस मेडल किसको दिया गया? उनका नाम है रंजीत कुमार, ठीक है। कॉमनवेल्थ शॉर्ट स्टोरी प्राइज 2020, तो शॉर्ट स्टोरी प्राइज कॉमनवेल्थ ये दिया गया है कृतिका पांडे को। कॉमनवेल्थ शॉर्ट स्टोरी प्राइज किसको दिया गया दोस्तों? कृतिका पांडे को। Pulitzer prize in feature photography 2020, तो पत, जो फोटोग्राफी होती है फीचर फोटोग्राफी के क्षेत्र में पुलित्जर प्राइज तीन लोगों को मिला है। ये जम्मू एंड कश्मीर के हैं, इनका नाम है चन्नी आनंद, मुख्तार खान और डार यासीन, ठीक है। Pulitzer prize in feature photography 2020 Channi Anand, Mukhtar Khan और डार यासीन। अगला है दोस्तों NIPALA inventor of the year award 2020। NIPALA का अर्थ होता है दोस्तों New York intellectual property law association द्वारा दिया जाता है यह award inventor of the year 2020। तो ये दिया गया है भारत के राजीव जोशी को। निपाला का inventor of the year award 2020 दिया गया है राजीव जोशी को, ठीक है दोस्तों। अगला है Fed Cup Hart award for Asia और ओसिनिया जोन के लिए। दोस्तों एशिया और ओसिनिया जोन के लिए फेड कप हार्ट अवार्ड दिया गया है टेनिस प्लेयर सानिया मिर्जा को, ठीक है। और यह ऐसा अवार्ड जीतने वाली पहली भारतीय महिला हैं। तो Fed Cup Hart award Asia और ओसिनिया जोन के लिए दिया गया है सानिया मिर्जा को। जोन याद रखिए और कप का नाम याद रखिए और रिसिपिएंट का नाम भी याद रखिए, Sania Mirza. Wisden leading cricketer 2020 man, दोस्तों विजडन पत्रिका है, उसे क्रिकेट का बाइबल भी कहा जाता है, बाइबल ऑफ क्रिकेट, ठीक है। इसको ध्यान रखिएगा कि विजडन को क्रिकेट का बाइबल भी कहा जाता है। अब है Wisden leading cricketer of the year 2020 मिला है बेन स्टोक्स को, ठीक है। और Wisden leading cricketer 2020 women ये मिला है एलिसा पेरी को। और दोनों दोस्तों आप ये कमेंट बॉक्स में लिख के बताएंगे कि बेन स्टोक्स और एलिसा पेरी किस कंट्री से क्रिकेट खेलते हैं, ठीक है। तो ये नाम याद रखिएगा, मोस्ट इंपोर्टेंट है। अगला है दोस्तों hero to animals award PETA India, ठीक है। पेटा इंडिया का हीरो टू एनिमल्स अवार्ड किसको मिला है दोस्तों? एनिमल के जो हितों के लिए लड़ती है पेटा, एक संस्था है, ठीक है। और पेटा इंडिया का हीरो टू एनिमल्स अवार्ड मिला है नवीन पटनायक को। उड़ीसा के मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक, इनको hero to India sorry hero to animals award PETA India द्वारा दिया गया है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाएगा, नवीन पटनायक।
अगला है युगांडा का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड किसको दिया गया है? तो युगांडा देश का सबसे बड़ा सिविलियन अवार्ड दोस्तों ये दिया गया है राजेश चपलोत को। तो युगांडा का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड दिया गया है राजेश चपलोत को, इतना याद रख लेंगे आप। अगला 120 ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये आपसे 100% एग्जाम में पूछा ही पूछा जाएगा। 128th Commonwealth point of light award ये किसको दिया गया है? तो Commonwealth point of light award दिया गया है दोस्तों जादव पायेंग को। जादव पायेंग क्या है? जादव पायेंग एक पर्यावरण कार्यकर्ता हैं, इन्वायरमेंटल एक्टिविस्ट हैं और एक फॉरेस्ट गार्ड हैं। ये रहते हैं आसाम माजुली में, ठीक है, माजुली डिस्ट्रिक्ट आसाम में रहते हैं और उन्हें बहुत ही इन्वायरमेंट को बचाने के लिए बहुत ही डिस्टिंग्विश कार्य किए हैं। इनको फॉरेस्ट मैन ऑफ इंडिया भी कहा जाता है, ठीक है। इनका नाम 2020 में बहुत इंपॉर्टेंट है और one hundred twenty eighth Commonwealth point of light award भी जादव पायेंग को दिया गया है। और स्वामी विवेकानंद कर्मयोगी अवार्ड, स्वामी विवेकानंद कर्मयोगी अवार्ड 2020 भी जादव पायेंग को दिया गया है, ये ध्यान रखिएगा। अगला है दोस्तों I I I F T C tourism impact award 2020। तो आई I F T C द्वारा टूरिज्म इम्पैक्ट अवार्ड, टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए किसको दिया गया है? फिल्म मेकर हैं जोया अख्तर, तो जोया अख्तर को टूरिज्म इम्पैक्ट अवार्ड दिया गया है आई I F T C द्वारा। Dan david प्राइज 2020, तो दोस्तों डैन डेविड प्राइज जो है वो इनोवेटिव रिसर्च, साइंस, टेक्नोलॉजी और सोशल वेलफेयर के क्षेत्र में दिया जाता है। तो ये मिला है गीता सेन को। डैन डेविड प्राइज, इसको शॉर्ट में डी डी पी भी बोला जाता है, तो डी डी पी प्राइज 2020 ये मिला है गीता सेन को। फिर है दोस्तों पॉली उमरीगर अवार्ड 2020, प्रत्येक वर्ष क्रिकेट में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने के लिए पॉली उमरीगर अवार्ड दिया जाता है। तो 2020 में ये मिला है भारत के तेज गेंदबाज अनऑर्थोडॉक्स बॉलर जसप्रीत बुमराह को, ठीक है। पॉली उमरीगर अवार्ड मिला है दोस्तों जसप्रीत बुमराह को। ग्लोबल चाइल्ड प्रोडिजी अवार्ड 2020 ये मिला है सुचेता सतीश और ईश्वर शर्मा को। ग्लोबल चाइल्ड प्रोडिजी अवार्ड 2020 सुचेता सतीश और ईश्वर शर्मा को दिया गया है। फिर है दोस्तों प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट अवार्ड 2020 ये असम के डिब्रूगढ़ को मिला है। यहाँ पर बेस्ट प्लास्टिक वेस्ट के मैनेजमेंट का कार्य किया गया है, जिसके लिए असम डिब्रूगढ़ को प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया। फिर है दोस्तों first prize at Republic Day parade 2020, तो राजपथ पर रिपब्लिक डे की जो परेड झांकी निकलती है उसमें सबसे टॉप में फर्स्ट प्राइज किसको मिला है? असम को मिला है, ठीक है, ध्यान रखिएगा इसको। अब है Venkaiah Naidu national award for excellence, ये मिला है एम एस स्वामीनाथन को। भारत में हरित क्रांति के जनक थे, father of green revolution in India M S Swaminathan साहब, उनको वेंकैया नायडू, ये हमारे उपराष्ट्रपति हैं वेंकैया नायडू, इनके नाम पर एक अवार्ड निकाला गया है Venkaiah Naidu national award for excellence, ये दिया गया है एम एस स्वामीनाथन को।
अगला है दोस्तों first man Khelo India ice hockey tournament 2020। तो पहला पुरुष Khelo India ice hockey tournament 2020 कहाँ खेला गया? ये लद्दाख में खेला गया दोस्तों, ठीक है ना, क्योंकि आप इससे तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि लद्दाख में सबसे ज़्यादा बर्फ़ पड़ती है, तो इसीलिए आइस हॉकी टूर्नामेंट भी कहाँ खेला जाएगा? लद्दाख में खेला जाएगा। अगला है दोस्तों मोहन बागान रत्न 2020। तो मोहन बागान आपको पता है कोलकाता का सबसे पुराना और मशहूर फुटबॉल क्लब है। तो मोहन बागान रत्न अवार्ड दिए जाते हैं प्रत्येक वर्ष। इस साल दिए गए हैं पलास नंदी और गुरबख्श सिंह को। पलास नंदी और गुरबख्श सिंह, इनका नाम याद रखिए, जिनको मोहन बागान रत्न अवार्ड 2020 दिए गए हैं। दोस्तों थैंक्स फॉर वॉचिंग। ये थे कुछ महत्वपूर्ण पुरस्कार और सम्मान। अगर इस वीडियो में अच्छा रिस्पांस मिलता है तो मैं आगे आने वाले के लिए आपको कुछ बुक्स के जो इम्पोर्टेंट बुक्स हैं और कुछ इम्पोर्टेंट अपॉइंटमेंट्स हैं वो भी आपके लिए लाऊंगा। वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए। थैंक यू. जय हिंद, जय भारत।